जी हां दोस्तों जो बड़ी ख़बर आरी आपको बता दे क्वालिटी टेस्ट में फेल हुई पतंजली की सोन पापड़ी असिस्टेंट मैनेजर सही दीन को जेल ख़बर में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें आपको बता दे इस बुर्णकोट के द्वारा सक्ति अपनाने के बाद बाबारांदोय की कमपनी पतंजली की मुस्किने कम होने का नाम नहीं ले रही है आपको बता दे उत्रकंड के पिथोरगळ के मुखे नाइक मजिस्टेट ने सोन पापड़ी के नकसल में फेल होने पर पतंजली आईरवेद लिमिटेट के एक साहयक प्रवंदक सही तिन लोगों को चै महिने की जेल की सजा सुनाई है और तीनों पर जुर्माना भी लगाय दोस्तों आपको बता दे 17 अक्टूबर 2019 को एक खाद सुलक्षन रक्षक ने पिथोरगळ के बेरिनाक के मुख्य बाजार में लील अधर पाटक के दुगान पर दोरा किया था जहां पतंजली नवरता निलाईची सोन पापड़ी के बारे में चिंताय व्याक थी गई नवने एकत्र किये गए और राम नगर कहना जी वित्रक के साथ साथ पतंजली आईवेल लिमिटर को नोटिस जारी कर दिया गया इसके बाद उत्रकंड के रूद्रुपूर उद्धम सिंग नगर में राज्य खाद योम उजदी परिक्सल प्रियोक साला में फोरैंसिक आईजित किया गया था तिसम्मर 2020 में राज्य खाद सुरक्चा विभाब को प्रियोक साला से एक रिपोर्ट मिली जिसमें मिठाई की घटिया गुडवत्ता का संद के दिया गया था इसके बाद वियाविसाई लिला धरपाटक वितरक अजय जोसी और पतंजली के असिस्ट मेनेजर अभी से कुमार के खिलाफ मामला दर्ज किया गया सुरुवाई के बाद अदालत में खाद सुरक्चा और मानक अधिनियम 2006 के धरा उनसट के तहत तहत तीनों को क्रमांक से 6 महीने की कैज और 5,000, 10,000 और 25,000 रुपे के जुनमाने की सज़ा सुनाई गई अदालत में इतना फैसला खाद सुरक्चा और मानक अधिनियम 2006 के तहत सुनाया खाद सुरक्चा अधिनियम ने कहा है अदालत में पेश किये गई सबूत इस पश्रूप से उतपाक की घटिया गुडवत्ता के बारे में बताते हैं हिंदुस्तान की रिपोर्ट